हमारा दिमाग अक्सर हमसे ये काफ़ी सारे सवाल करता है और ये कब करता है जब अब हमारे ट्वेल्थ के एग्जाम खत्म हो चुके हैं और आखिर खूब सारे सवाल ये दिमाग हमारा कर रहा है कि अब ट्वेल्थ के बाद हम क्या करें। और खूब सारे क्वेश्चन जब खड़े हो जाते हैं जब हमारे सामने करियर को लेके खूब सारी बातें होती हैं। तो आज हम उसी के बारे में बात करेंगे क्योंकि साइंस बैकग्राउंड से जिसने भी ट्वेल्थ पास अभी कर लिया है तो उसके बारे में मैं वीडियो लेके आया हूं कि paramedical के लिए, paramedical के अंदर आ, उनके लिए क्या-क्या डिग्री और डिप्लोमा जो रहने वाले होते हैं। तो एक बार फिर से आप सभी का Sudarshan Paramedical के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत। और आज अपन बात करने वाले हैं paramedical क्या है। तो दोस्तों काफ़ी सारे आप लोगों के कॉल्स आ रहे थे कि सर paramedical के अंदर कौन सा डिप्लोमा करूं, या फिर आ, काफ़ी सारे ये भी सवाल आ रहे थे कि सर bscnursing करूं या फिर मैं paramedical के अंदर, तो ये paramedical क्या है। तो दोस्तों आज अपन बात करने वाले हैं कि ये paramedical क्या है, उसके बारे में अपन चर्चा करेंगे। तो देखो <clears throat> आज का जो सेशन रहने वाला है कि paramedical क्या है उसकी संपूर्ण जानकारी की बात करेंगे। क्या डिग्री करना सही रहता है या डिप्लोमा करना सही रहता है, आखिर ये paramedical है क्या। तो देखो वीडियो के अंत तक बने रहेगा, खूब सारी चर्चा करेंगे अपन डिग्री और डिप्लोमा के बारे में, आपके सारे के सारे डाउट जो है वो क्लियर हो जाएंगे। इससे पहले आपको बात बता देता हूं कि जो मेरा टेलीग्राम चैनल दे रखा है सुदर्शन क्लासेज के नाम से, उसको आप ज्वाइन कीजिएगा। यहाँ पे आपको मेडिकल, paramedical, bscnursing से संबंधित सारी सारी इंफॉर्मेशन और यूट्यूब पे जो क्लासेज हो रही है उनके कंटेंट से लेके पीडीएफ वगैरह सारी आपको वहाँ पे अवेलेबल हो जाएगी। और अगर आपको कोई भी डाउट हो, जो ये नंबर दे रखे हैं 8112296783, इस पर आप कॉल कर सकते हैं, Whatsapp मैसेज करके आ, सारे के सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, तो आज की क्लास के अंदर अपन बात करेंगे paramedical क्या है। तो देखो दोस्तों, paramedical को paramedical मेडिकल सेक्टर के अंदर एक इतना बड़ा कोर्स है क्योंकि इस paramedical डिपार्टमेंट को कहा जाता है हॉस्पिटल का हार्ट। अब हॉस्पिटल का हार्ट क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये हॉस्पिटल के जितने भी एनी अदर सारे के सारे डिपार्टमेंट है उससे जुड़ा हुआ रहता है। और paramedical का मेडिकल के साथ भी संबंध रहता है, नर्सिंग के साथ भी संबंध रहता है। और अदर मैं बात करूं मेडिकल के सारे के सारे डिपार्टमेंट, चाहे आप न्यूरोलॉजी ले लो, सर्जरी ले लो, चाहे आप रेडियोलॉजी, रेडियोथेरेपी, बायोकेमिस्ट्री, हिमेटोलॉजी, इन सबसे paramedical डिपार्टमेंट का संबंध रहता है, रिलेशन रहता है। इसी कारण से हम paramedical को हॉस्पिटल का हार्ट कहते हैं। ठीक है, तो आज अपन बात करेंगे कि paramedical का संबंध हॉस्पिटल के अंदर कौन कौन से डिपार्टमेंट से रहता है और कौन कौन जो है इसके लिए इसकी डिग्री या डिप्लोमा कर सकता है और कौन कौन से डिप्लोमा इसके इंक्लूड करते हैं इसके अंदर। ठीक है, तो अपन बात करते हैं कि paramedical का संबंध सबसे पहले बात करें किस किस से रहता है। तो देखो paramedical का संबंध आपके हम बात करें रेडियोलॉजी आ गया, रेडियोथेरेपी आ गया, सर्जरी डिपार्टमेंट आ गया, ऑन्कोलॉजी कैंसर से संबंधित आ गया, पैथोलॉजी आ गया, ठीक है, बायोकेमिस्ट्री संबंधित आ गया, माइक्रोबायोलॉजी आ गया, ट्रोमा और इमरजेंसी का संबंध भी इसी paramedical से रहता है, कैथ लैब आ गया, या पेशेंट केयर की बात करें या फिर न्यूरोलॉजी डिपार्टमेंट की बात करें, हिमेटोलॉजी और ब्लड बैंक से संबंधित। तो मेडिकल लेबोरेटरी से लेकर के बड़े से बड़े सारे के सारे डिपार्टमेंट जो है paramedical से जुड़े हुए रहते हैं।
तो ये paramedical डिपार्टमेंट के अंदर अब हम डिग्री या डिप्लोमा करें तो हमें क्या क्या योग्यता चाहिए उसकी अगर अपन चर्चा करें तो देखो, paramedical के अंदर डिग्री भी होता है और डिप्लोमा भी होता है। तो डिप्लोमा की बात करें, डिप्लोमा आपके दो साल का होता है और डिग्री जो होती है वो तीन साल की होती है। अब आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि इसको कौन कौन कर सकता है। तो हम योग्यता की बात करें कि जिन्होंने अभी बारहवीं पास कर रखी है और उनका सब्जेक्ट जो था वो साइंस, बायोलॉजी और मैथ्स के बैकग्राउंड से थे, तो वो तो डिप्लोमा कर सकते हैं। और अगर जो डिग्री करना चाहते हैं उनको साइंस बायोलॉजी के अंदर ट्वेल्थ होनी चाहिए, लेकिन मैथ्स वाला इसके अंदर डिप्लोमा कर सकता है। अब अपन बात करते हैं कि paramedical के अंदर कौन कौन सी डिग्री और कौन कौन से डिप्लोमा हम कर सकते हैं और उसके बाद जॉब का क्राइटेरिया भी क्या रहने वाला, तो सारी चर्चा करें, ठीक है। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, वीडियो पसंद आए तो आप उसको लाइक कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कीजिएगा। तो अपन बात करते हैं paramedical के डिप्लोमा कोर्सेज के बारे में। तो देखो, <clears throat> सबसे पहले अगर अपन बात करें डिप्लोमा कोर्सेज के बारे में तो paramedical में खूब सारे डिप्लोमा इंक्लूड किए जाते हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंस और अब तक वैकेंसी जो है सबसे ज़्यादा आई है, मैं उसकी चर्चा कर रहा हूँ। ऐसे हम बात करें paramedical के अंदर 15 प्लस डिप्लोमा जो है paramedical डिपार्टमेंट में इंक्लूड किए जाते हैं। हम बात करते हैं इसके अंदर जैसे कि DRT, diploma in radiation technology, तो रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट के अंदर इसमें आपके सिलेबस में रेडियो डायग्नोसिस का पार्ट भी आता है, रेडियोथेरेपी का पार्ट भी आता है। रेडियो डायग्नोसिस का मतलब रेडिएशन के द्वारा डायग्नोस करना, इन्वेस्टिगेट करना, रेडिएशन के द्वारा जब ट्रीटमेंट किया जाता है उसको रेडियोथेरेपी कहा जाता है। डायग्नोसिस की बात करें तो उसमें आपके एक्सरे आ जाते हैं, ठीक है ना, CT scan, MRI, DEXA scan हो गया, ये सारे के सारे जो रेडिएशन से संबंधित डायग्नोस्टिक है वो अपन डीआरटी के अंदर इंक्लूड करते हैं। फिर हम बात करते हैं डीएमएलटी। डीएमएलटी का मतलब होता है diploma in medical lab technology. तो मेडिकल लेबोरेटरी के अंदर जितने भी इन्वेस्टिगेशन ब्लड से संबंधित किए जाते हैं तो वो आपके किस में आ जाते हैं, डीएमएलटी डिप्लोमा के अंदर। फिर हम बात करते हैं एक डिप्लोमा होता है DOTT, diploma in operation theatre technology. तो ओटी टेक्नीशियन की इसके अंदर भर्ती आती है भाई, तो उसको डीओटीटी करना आवश्यक होता है। फिर हम बात करते हैं अन्य डिप्लोमा जैसे डीडीटी हो गया, डायलिसिस वालों के लिए डायलिसिस टेक्नोलॉजी डिप्लोमा हो गया, DOT diploma in orthopaedic technology आ गया, डीईसीजी, ईसीजी के अंदर पर्टिकुलर डिप्लोमा होता है जिसे हम डिप्लोमा इन ईसीजी टेक्नोलॉजी कहते हैं, डीबीबीटी यानी diploma in blood bank, blood bank से संबंधित ब्लड को कैसे कलेक्ट किया जाता है, किस प्रकार से उसको रखना होता है और उससे संबंधित खूब सारे इन्वेस्टिगेशन वो ब्लड बैंक टेक्नोलॉजी के अंदर आ जाता है। डीईटीटी की अगर अपन बात करें तो डीईटीटी के अंदर आ जाता है आपका Diploma in emergency and trauma technology, तो इमरजेंसी और ट्रॉमा से संबंधित जो डिप्लोमा है वो DETT कहलाता है। तो इसके अलावा खूब सारे, चाहे डेंटल से संबंधित हो, चाहे अपन बात करें ऑप्टोमेट्री हो, तो खूब सारे डिप्लोमा जो वो इसके अंदर अपन इंक्लूड करते हैं। या फिर अपन बात करें <clears throat> डिग्री कोर्सेज, तो डिग्री कोर्सेज में आपके आ जाते हैं BRT, जिसके आगे बैचलर लगा हुआ है, तो बैचलर इन रेडिएशन टेक्नोलॉजी और diploma in radiation technology same हो गया, सिर्फ ये डिग्री है ये डिप्लोमा है। BMLT bachelor in medical lab technology, इधर हम DMLT, ये डिप्लोमा हो गया, ये डिग्री हो गई। अब अपन बात करें कि ऑप्टोमेट्री की बात करें, ऑप्टोमेट्री भी आ जाता है इसमें, और जो डिग्री कोर्सेज हैं paramedical के अंदर और डिप्लोमा कोर्सेज है, बस अंतर आपके यही है कि ये दो साल का होता है, ये तीन साल का होता है, ठीक है। तो ये सारी की सारी चर्चा हमने आज के सेशन में की थी कि paramedical क्या होता है, paramedical के डिप्लोमा, paramedical के डिग्री कोर्सेज और उनका टाइम ड्यूरेशन। नेक्स्ट वीडियो में अपन बात करेंगे कि डिग्री और डिप्लोमा करने के बाद आपके पास जॉब सेक्टर क्या क्या रहता है। तो बिल्कुल अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, इसको शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।